नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम दिन भर के महत्वपूर्ण बड़ी खबरों के बारे में जानेंगे। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं कि आप बिहार के कौन से जिले में रहते हैं और साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। और साथ ही अपने तरफ से एक प्यारा लाइक इस वीडियो को जरूर कर दे, क्योंकि वीडियो बनाने में हमें काफी मेहनत लगती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में गर्मी का सितम, राज्य के 23 जिले लू की चपेट में, येलो अलर्ट जारी। जहां बलूचिस्तान से राजस्थान होकर आ रही गर्म पछुआ हवा ने अपना दायरा बढ़ाकर राज्य के अधिकतर हिस्से को लू की चपेट में ले लिया है। अब तक दक्षिण बिहार के जिले ही प्रभावित थे, लेकिन अब उत्तर बिहार के एक दो जिले भी लू की चपेट में आ गए हैं। मौसम की मौजूदा स्थिति को देखते हुए मौसम विभाग ने सूबे के तेईस जिले में अगले अड़तालीस घंटों के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सिवान, सारण, बक्सर, कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद, गया, भोजपुर, जहानाबाद, अरवल, पटना, नवादा, नालंदा, शेखपुरा, बेगूसराय, खगड़िया, मुंगेर, लखीसराय, जमुई, बांका और भागलपुर में शनिवार को लू का अलर्ट है। रविवार के दोपहर बाद से आंशिक राहत मिलने का आसार है। अगली बड़ी खबर, बिहार में गर्मी को लेकर इन छह जिलों में हाई अलर्ट, आपदा विभाग की एडवाइजरी, दोपहर 12 बजे से 3 बजे तक घर में ही रहे। जी हाँ, बिहार में गर्मी को लेकर आपदा विभाग ने अलर्ट जारी किया है। बिहार के छह जिलों में तीन घंटे लोगों को घर से बाहर नहीं निकलने की सलाह दी गई है। गया, औरंगाबाद, बक्सर, पटना, रोहतास और कैमूर में खास तौर पर लोगों से सतर्क रहने को कहा गया है। लू की चेतावनी देने के साथ साथ मौसम विभाग ने कहा है कि अभी राहत मिलने की कोई संभावना नहीं है। ऐसे में लोगों से अत्यधिक सावधानी बरतने की अपील की गई है। आपदा प्रबंधन विभाग ने दोपहर 12 बजे से 3 बजे तक लोगों से घर में बाहर नहीं निकलने की अपील की है। साथ ही आपको बता दें कि भीषण गर्मी एवं लू से बचाव के लिए आपदा विभाग ने सभी जिलों के लिए दिशा निर्देश भी जारी किया है। जिलाधिकारियों को अलर्ट रहने की बात बताते हुए आपदा विभाग के सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने कहा है कि भीषण गर्मी एवं लू से बचाव की दिशा में कार्रवाई के लिए विस्तृत दिशा निर्देश दिए गए हैं। अगली बड़ी खबर, भीषण गर्मी के कारण स्कूलों का टाइम बदला, बिहार में सुबह सात से बारह बजे तक ही होगी पढ़ाई। जी हाँ, तेज धूप और लू चलने के कारण आम जनजीवन अस्त व्यस्त है। भीषण गर्मी से बचाव के लिए आपदा विभाग ने अलर्ट जारी किया है। आपदा विभाग ने सभी डीएम को जागरूकता अभियान चलाने का निर्देश दिया है। इसी बीच राजधानी पटना के स्कूलों को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है। पटना में स्कूलों के खुलने और बंद करने के समय में बदलाव किया गया है। अब पटना के सभी स्कूलों में सुबह सात बजे से दोपहर बारह बजे तक ही खोले जाएंगे। हालांकि सभी जिलाधिकारियों की ओर से आदेश जारी नहीं किया गया है। जानकारी के अनुसार पटना जिला प्रशासन की ओर से शुक्रवार की शाम तक आदेश जारी कर दिया जाएगा। यह फैसला भीषण गर्मी और लू के चलते लिया गया है।
अगली बड़ी खबर, बेगूसराय में सीएम ने पेप्सी प्लांट का किया उद्घाटन। 550 करोड़ की लागत से बना प्लांट, सीएम ने कहा सैकड़ों स्थानीय लोगों को मिलेगा रोजगार। जी हां, बेगूसराय में सीएम नीतीश ने 550 करोड़ की लागत से निर्मित पेप्सी प्लांट का उद्घाटन किया। इस दौरान उनसे साथ बिहार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन भी मौजूद रहे। बरौनी के असुरारी में अवस्थित इस प्लांट के उद्घाटन के मौके पर नीतीश कुमार ने वृक्षारोपण का भी काम किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि इतने कम समय में कितना बढ़िया इंडस्ट्री खड़ा हुआ है, यह काबिल तारीफ है। उन्होंने कहा कि इस तरह का उद्योग बिहार में पहली बार स्थापित हुआ है, इसके लिए हम उद्यमियों को बधाई देते हैं। इस अवसर पर उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि यहाँ से इस तरह के और उद्योग लगेंगे। वहीं इस अवसर पर उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के प्रति आभार व्यक्त करता हूँ, जिस जवाबदेही के साथ उन्होंने उद्योग विभाग का काम सौंपा है उसे पूरे लगन और तत्परता के साथ कर रहा हूं। उन्होंने बताया कि यह उद्योग ईस्टर्न इंडिया का यह सबसे बड़ा प्लांट है। इसको देखकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बेहद खुशी जाहिर की है। साथ ही उन्होंने कहा कि किसी को यह देखकर भरोसा नहीं होगा कि बिहार में इस तरह का उद्योग लगा है। बड़ी खबर, बिहार में डरा रहा है कोरोना का चौथी लहर का खतरा, ट्रैकिंग के साथ बढ़ाई जाएगी कोरोना की टेस्टिंग, बाहर से आने वालों पर नजर। जी हां, देश की राजधानी दिल्ली के साथ कई राज्यों में एक बार फिर कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। देश के साथ राज्यों में मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ी है। देश के कुल सात सौ चौंतीस जिलों में से उनतीस ऐसे हैं जहां वीकली पॉजिटिविटी रेट पाँच प्रतिशत से अधिक है। ऐसे में कोरोना की चौथी लहर का खतरा मंडरा रहा है। बिहार में हालात अभी ऐसे नहीं है, लेकिन देश में बढ़ रहे संक्रमण को लेकर स्वास्थ्य विभाग अलर्ट पर है। बाहर से आने वालों की टेस्टिंग कराने के साथ ही अब ट्रैकिंग की तैयारी है। बड़ी खबर, सीएम नीतीश की सुरक्षा में होगा बड़ा बदलाव, एसएसजी में होंगे शामिल 50 नए पुलिस के जवान। जी हां, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सुरक्षा में लगातार हो रही चूक के बाद अब उनकी सुरक्षा व्यवस्था में बदलाव किया गया है। हाल ही में सीएम पर बख्तियारपुर में हमले की कोशिश की गई थी, उसके कुछ दिन बाद ही नालंदा की सभा में पटाखे छोड़ने की घटना घटी थी। इसको देखते हुए मुख्यमंत्री की सुरक्षा में बड़ा बदलाव किया गया है। अब स्वयं की सुरक्षा की जिम्मेदारी संभालने वाले एसएसजी में पचास नए पुलिस पदाधिकारी व कर्मी शामिल किए जाएंगे। इसमें तीन इंस्पेक्टर, ग्यारह दारोगा व बीस सहायक अवर निरीक्षक शामिल है। इसके अलावा करीब डेढ़ दर्जन सिपाहियों को भी प्रतिनियुक्ति एसएसजी में की गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार के पचासी हजार किसानों के बैंक अकाउंट में आएगी राशि, तेरह दशमलव तेईस लाख ने किया था आवेदन। जी हां, बाढ़ और सूखे के कारण फसल बर्बाद होने पर कृषि इनपुट अनुदान के लिए तेरह दशमलव तेईस लाख किसानों ने कृषि विभाग में आवेदन दिया था। इनमें बारह लाख से अधिक किसानों को दो चरणों में अनुदान राशि का भुगतान कर दिया गया है, लेकिन पचासी हजार किसानों का अनुदान अब भी लंबित है। सर्वर की गड़बड़ी के कारण अनुदान का भुगतान नहीं हो पाया है। कृषि सचिव की समीक्षा में तीसरी बार फिर गत सप्ताह भुगतान का निर्देश दिया गया है। अब उम्मीद है कि दो वर्ष से कृषि इनपुट अनुदान की आस लगाए पचासी हजार से अधिक किसानों के खाते में जल्दी ही राहत राशि पहुंच जाएगी। नोडल पदाधिकारियों ने किसानों के खाते में राशि ट्रांसफर करने के लिए शासन से दोबारा अनुमति मांगी है। बड़ी खबर, अब जूता पर रोक, चप्पल पहनकर देने होंगे इंटर के कंपार्टमेंटल परीक्षा, बिहार बोर्ड ने जारी किया निर्देश। जी हाँ, बिहार बोर्ड ने इंटर के कंपार्टमेंटल परीक्षा में शामिल होने वाले परीक्षार्थियों को निर्देश दिया कि वे चप्पल पहनकर ही परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। इंटर के मुख्य परीक्षा फरवरी में हुई थी। काफी ठंड होने के कारण जूता मोजा पहनने की इजाजत दी गई थी। अब वातावरण गर्म होने के कारण चप्पल पहनकर आने का निर्देश दिया गया है। इंटर के कंपार्टमेंटल परीक्षा पच्चीस अप्रैल से प्रारंभ हो रही है। जल्द ही हर इसके लिए प्रवेश पत्र जारी किया जाएगा। प्रायोगिक परीक्षा 18 से 20 अप्रैल तक ली जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार के छात्रों के लिए अच्छी खबर, वर्ष के अंत तक मिलेंगे आठ इंजीनियरिंग और चार पॉलिटेक्निक कॉलेज। प्रदेश के आठ और जिलों में इस वर्ष के अंत तक इंजीनियरिंग कॉलेज और चार जिलों में पॉलिटेक्निक कॉलेज बनकर तैयार हो जाएंगे। भवन निर्माण विभाग ने इन संस्थानों के भवन निर्माण का काम पूरा करने के लिए नवंबर दिसंबर 2022 तक की निमियात तय की है। आपको बता दें कि सात निश्चय के तहत इकतीस जिलों में इंजीनियरिंग कॉलेजों की स्थापना की जानी है। योजना के प्रभावी होने से लेकर अब तक इकतीस में से तेईस कॉलेज भवनों का निर्माण पूरा किया जा चुका है। इसी प्रकार प्रत्येक जिले में पॉलिटेक्निक कॉलेज की स्थापना भी होनी है। सात निश्चय तहत ग्यारह पॉलिटेक्निक का निर्माण पूरा किया जा चुका है। आपको बता दें कि जिन इंजीनियरिंग कॉलेज भवन का निर्माण फिलहाल जारी है उनमें शेखपुरा, खगड़िया, समस्तीपुर, शिवहर, कटिहार, बक्सर, आरा और सिवान है, जबकि अरवल, जहानाबाद, पश्चिम चंपारण और भोजपुर में पॉलिटेक्निक भवनों का निर्माण हो रहा है। साथ ही आपको बता दें कि जिन जिलों में इंजीनियरिंग कॉलेज बनकर तैयार हो चुका है उनमें बख्तियारपुर, सासाराम, मधेपुरा, सहरसा, सुपौल, पूर्णिया, जमुई, बांका, कैमूर, किशनगंज, पश्चिमी चंपारण, नवादा, वैशाली, मुंगेर, जहानाबाद, अरवल, लखीसराय, सीतामढ़ी, गोपालगंज, अररिया, मधुबनी, औरंगाबाद एवं बेगूसराय शामिल है। और जिन जिलों में पॉलिटेक्निक कॉलेज बनकर तैयार है उसमें मधेपुरा, मुंगेर, समस्तीपुर, शेखपुरा, नवादा, अररिया, बक्सर, सिवान, किशनगंज, औरंगाबाद एवं खगड़िया शामिल है। अगली बड़ी खबर, बिहार कांग्रेस के अध्यक्ष बने रहेंगे मदन मोहन झा, दिल्ली से लौटने के बाद बोले इस्तीफे को आलाकमान ने मंजूर नहीं किया। जी हां, बिहार कांग्रेस के अध्यक्ष अभी मदन मोहन झा ही बने रहेंगे। शुक्रवार को पटना लौटने पर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष मदन मोहन झा ने कहा कि हमने इस्तीफा दिया पर आलाकमान ने मंजूर नहीं किया, प्रदेश अध्यक्ष अभी हम ही हैं। उन्होंने कहा कि आलाकमान को इस्तीफे मांगने की जरूरत नहीं पड़ती है, वो जब चाहे हटा सकते हैं। दिल्ली में हम राहुल गांधी से मिले और संगठन पर चर्चा की। हमने तो विधानसभा चुनाव परिणाम के बाद करीब छह महीने पहले ही इस्तीफा आलाकमान को दिया था। मेरा कार्यकाल भी छह महीना पहले खत्म हो चुका है। अगली बड़ी खबर, बिहार में हाईवे पर पर्याप्त संख्या में पेट्रोल पंप नहीं होने पर पटना हाईकोर्ट ने जताई आपत्ति। जी हां, पटना हाईकोर्ट ने राज्य के नेशनल हाईवे और स्टेट हाईवे पर पर्याप्त संख्या में पेट्रोल पंप नहीं होने के मामले में सुनवाई की। चीफ जस्टिस संजय करोल की डिवीजन बेंच इस मामले पर सुनवाई करते हुए केंद्र और राज्य सरकार को इस मामले में विस्तृत जानकारी अगली सुनवाई में देने का निर्देश दिया है। आपको बता दें कि राज्य के नेशनल वन स्टेट हाईवे पर जनसंख्या और वाहनों की संख्या के अनुपात में पेट्रोल पंप की संख्या काफी कम है। कोर्ट ने इस पर सख्त रुख अपनाते हुए पूछा कि राज्य नेशनल हाईवे पर कितने पेट्रोल पंप खोलने की अनुमति दी गई है। कोर्ट ने इस बात को गंभीरता से लिया है कि 2018 से पेट्रोल पंप स्थापित करने के लिए लगभग 1000 आवेदन की कार्रवाई हेतु लंबित पड़ा हुआ है। इन मामलों में जिला के डीएम की ओर से अनापत्ति प्रमाण पत्र नहीं मिलने के कारण मामला अटका हुआ है। अगली बड़ी खबर, 2500 साल पुराने साइक्लोपियन वॉल को वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल करने के कवायद, नीतीश सरकार ने भेजा प्रस्ताव। जी हाँ, बिहार सरकार ने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को राजगीर में 2500 साल से अधिक पुराने साइक्लोपियन दीवार को यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में सूचीबद्ध करने के लिए एक प्रस्ताव भेजा है। राजगीर के साइक्लोपियन दीवार पत्थर के 40 किलोमीटर लंबी दीवार है, जिसे तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से पहले बनाया गया था। बाहरी दुश्मनों और आक्रमणकारियों से बचने के लिए इस दीवार का निर्माण किया गया था। अगली बड़ी खबर, कोरोना काल में गेहूं के एमएसपी पे नब्बे रुपये का इजाफा। बिहार में दो हजार पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल की दर से 20 अप्रैल से शुरू होगी खरीदारी। जी हाँ, बिहार में कोरोना काल के दो साल के दौरान गेहूं के एमएसपी की दर में नब्बे रुपये की बढ़ोतरी हुई है। दो हजार बीस इक्कीस में जो गेहूं का मिनिमम सपोर्ट प्राइस मूल्य उन्नीस सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल था, वो अब इस साल बढ़कर दो हजार पंद्रह रुपये हो गया है। सरकार की तरफ से 2021-22 में पचास रुपये और 2022-23 में एमएसपी में चालीस रुपये की बढ़ोतरी की गई है।
अगर आप चिकन खाने के शौकीन हैं तो सावधान हो जाइए, क्योंकि बिहार में बर्ड फ्लू ने दस्तक दे दी है। सुपौल के चपकाही गांव में पक्षियों के सैंपल जांच में बर्ड फ्लू की पुष्टि हुई है, जिसके बाद एहतियात के तौर पर गांव में पशुपालन विभाग के कर्मियों की तैनाती कर दी गई है।
जिस
वहीं आसपास के इलाकों में मुर्गियों को मारने का काम शुरू कर दिया गया है। बर्ड फ्लू की पुष्टि होने के बाद इलाके में लोगों में हड़कंप मच गया है। दरअसल सुपौल के सदर थाना क्षेत्र के चपकाही गाँव में करीब दो हफ्ते पहले दर्जनों पक्षियों की तड़प तड़प कर मौत हो गई थी। इस घटना के बाद से क्षेत्र में हड़कंप मच गया था। ग्रामीणों ने घटना की सूचना वन विभाग को दी थी। मरने वाले पक्षियों में कौवे, कोयल, मुर्गी और बतख शामिल थे। अचानक करीब चार दर्जन से अधिक पक्षियों की मौत हो जाने से इलाके में सनसनी फैल गई थी। अगली बड़ी खबर, यात्रियों के लिए खुशखबरी, 18 अप्रैल से रोज चलेगी हटिया पटना पाटलिपुत्र एक्सप्रेस। जी हाँ, 18 अप्रैल से धनबाद होकर चलने वाली हटिया पटना पाटलिपुत्र एक्सप्रेस पूर्व की तरह प्रतिदिन चलेगी। साउथ ईस्टर्न रेलवे ने इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी है। कोरोना काल में ट्रेन के बंद होने के बाद जब इसे दोबारा चालू किया गया था तो ये ट्रेन सप्ताह में तीन दिन ही चल रही थी। वापसी में उन्नीस अप्रैल से पाटलिपुत्र को पटना से हर दिन चलाया जाएगा। जल्द ही सप्ताह में सातों दिनों का रिजर्वेशन शुरू किया जाएगा। बीस महीने बाद 9 नवंबर से one eight six double two Hatia Patna Pataliputra express हर मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को स्पेशल के रूप में चल रही थी। अब सप्ताह के सातों दिन चलने लगेगी।
आज के लिए आपका सवाल बताए कि कोरोना की चौथी लहर को देखते हुए बिहार सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।